नमस्कार इस कॉरोना की महामारी में सबसे ज़्यादा यदि कुछ तकलीप देखी जा रही है तो वो है स्वासकस्ट ऐसा नहीं कि कॉरोना के कारणी स्वासकस्ट शुरू हुआ हो पहले भी हम लोग यदि जनरल प्रेक्टिस में देखते हैं तो हमें बहुत सारे रेस्पिरेट्री डिसॉर्डर्स की एक लिस्ट मिलती है यदि हम बात करें एक्यूट राइनाइटिस हॉर्सनेस ओफ वाइस एक्यूट ब्रॉंकाइटिस खांसी एकदम तेज खांसी क्रोनिक ब्रॉंकाइटिस बर्सों से खांसी चलिया रही ब्रॉंकियल इंफ्रेल्मेशन हुआ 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 है निमोनिया जहां अल्वेलराई बिल्कुल साथ छोड़ने वाली है तिवर क्लोसिस एक जमाने में तो यह महामारी थी आज जैसे कोरोना महामारी है एक युग में तिवर क्लोसिस भी वैसी महामारी थी जैसी आज कोरोना आज तो हम लोग सक्षम हैं कि कोरोना से डील कर रहे हैं लेकिन उस समय का हमारा समाद सक्षम भी नहीं था जो यह ग्यलस्थमा, बोलते हैं दमा दम के साथ जाता है। कितना कस्ट कर रोग है। हम रेस्परेट्री चीजों को शुरू शुरू में बड़ा हलका लेते हैं। यह सब रोग आदमी को ढड़ पाते हैं। आक्सिजन की शरीर में कमी होती है, हीमोगलोबिन कमजोर हो जाता है आक्सिजन का ट्रंसपोर्टेशन हीमोगलोबिन के उपर है तो वो हर धातू कमजोर हो जाती है इसका मतलब जो प्रानवायू है वो हमारे शरीर में धिरे धिरे कम होने लगती है है और हमें स्वास के कस्ट मैसूस होने लगते हैं आहरवेद शुरू से डील करता है ऐसा नहीं है कि अभी दस-वीश सालों में ही ये कोरोना आया है ये पहले खांसी सर्दी नहीं होती थी ऐसा कुछ भी नहीं है कास हमारे यह रोग है कसनात इतिकासा जो कांसे के बरतन की तर से लेके बड़े तक को बड़ा effective है वसा है वसा तो modern दवाईयों में भी यूज होती है हर फार्वों को पिये में वसा है घोजिबवादी कौात है जंडू का जैब स सीरफ है या हम साश्त्री दवाईयों की बात करें तो साश्त्री दवाईयों में खांसी के लिए तीन दरे की प्रकृतियों की तीन अलग-अलग दवाईयां हैं यदि वह वात प्रकृति का आदमी है तो मदिया स्टादी बटी ऐसे तीनों प्रकृतियों के लिए अलग-अलग दवाईयां हम लोगों के हैं मौजूद है हम देखते हैं कि साज कस्ट में सबसे बड़ी प्राब्लम होती है कि गले में कफ अठक जाता है वो कफ कई चेश्टाओं से नहीं निकलता मात्रिस के लिए कई एक्सपेक्टोरेंट अईरवेद में मौजूद है तंकन भस्म एंटिसेप्टिक एंटिबायोटिक है अईरवेद का तालीसादी चूर्ण ये भी तीन से पांच ग्राम तीन वार लिया जा सकता है और बहुत अच्छा एक्सपेक्टोरेंट है ये वासा मैंने का एड़टोड़्दम वासिका तो वासावले जो है वो वासावले भी तो आराम से लिया जा सकता है ये किसी को खांसी हो रही है कप सिरभ भी बहुत है कंका सब भी है वो अलग है आरा हूँ मैं उस पे यह दिमें ब्रॉंकाइटिस की बात करूं तो लगुमालनी वसंत मेरे यह ड्रग ऑफ च्वाइस है लवंगादी वटी है लवंगादी चून तो है ही यह किसी न किसी आयरवेद के विशेशक इसे सला लेके आप लोग तुरंद शुरू कर सकते हैं 64 प्रहर पिपली चुन यह भी एक शेद के साथ लेने वाली बहुत ही अच्छी दवा है टिवर क्लोसिस की एद में बात करूं तो इसे राज रोग कहा है 27 नक्षत्रों के पती चंद्रमा को यह रोग हुआ तो सौम रोग भी इसे कहा यक्षमा राज यक्षमा इसके नाम लेकिन हमारे दवाईयां भी इसके लिए बहुत अच्छी है और रिसर्च प्रूब्ड हो चुकी है कि हाँ यह रिकवरी को तुरंत स्पीड अप करती हैं पेसब करती हैं जिससे मरीद जल्दी से जल्दी ठीक होता है रसाइन के रूप राज मिरगांक रस ड्रग ऑफ चॉइस फॉर टिवर क्लॉसिस स्वर्ण मालनी बसंत शड़ पुति अप्रक भस्म मुक्ता पंचामरत मौती से बना हुआ मुक्ता प्रवाल संक कपर्दिका वराटिका सबी चीजें इसमें शिला जत्तवादी लोह ये सब चीजें आपकी राज एक्षमा में या टिवर क्लॉसिस में बहुत ही ज़्यादा फायदा देने वाली हैं और तो और यदि हम हेलो पेती दवाईयों के साथ अकेला पिपली का चूर्ण बना चालू करते हैं तो उससे स्पीडी रिकवरी होत तरशून हैं इतनी सारी दवाईया अएरवेद में मौझूद हैं और हर प्रकृति की सरदी के लिए अलग-अलग मौझूद हैं कृपिया किसी विशेशकी से मिलकर और पुनानी सरदी हो या नई सरदी आराम से अएरवेद का चिकित्सा आप शुरू करा सकने हैं अब सरद की उपिक्षा आपने की बहुत दिनों से सरदी रही तो निश्चित बात है कि नजला आपको हो जाएगा पीनस कहते हैं या उसको साइनूसाइटिस कहते हैं या डक्टरों की बासा में साइनस कहते हैं उसको वो तब ही होता है जनली जब या तो सेप्टम डिस्टर्ब्ड ह और या जनरली आपकी उपिक्षा से होता है जब आप सर्दी की बहुत दिनों तक उपिक्षा करते हैं उसके लिए दस्मूल रशायन भी है कनका सब भी है सडविंदू तेल भी है कितने सारे योग हैं हमारे हैं सर्दी, खांसी, अस्थमा, काफ किसी भी रोग में रोगी, रोग, रोग का बल, रोग का रोगी का बल ये सब का ध्यान रखते हुए बैद जो फॉर्मूला बना के, योग बना के आपको देता है वो निश्चय उसकी युक्ति से बहुत स्रेश्ट है सितोपला दी चून पितज कास के लिए करपूरा दी चून कफज कास के लिए तालिसा दी चून वातज कास के लिए चच्चो सस्ट पिपली स्रंग्या दी चून यस्टी मदू कड़फला दी बहुततर कितने सारे योग में बोलू कितने सारे योग बोलू कि बस मेरा मानना ये है ये योग मेरे बोलने से भी आपको याद रहने वाले नहीं है तो इनकी लिस्ट एक सुना के मैं आपको केवल संतुस्ट नहीं करना चाता यदि आप इस तरह की किसी ब्यादी से पीडित हैं और तोहर ऐसी नहीं सीरियस जिसमें गरंथियां हो जाती है ग्लेंड्स हो जाती है ग्लेंड्स के लिए मेरे यहां ड्रग ऑफ चॉइस है आपका कांचनार गुगुलू जहां जहां ग्लेंड्स लंग्स में हों ओवरी में हों कहीं भी यह वो ग्लेंड्स हो जाती है तो उसके लिए कांचनार कुगुलू ड्रग ऑफ चोईस है उसे दो से छे मेना लेने में ये सब चीज़ें कम होती जाती है ये कफ और ब्रॉंक्रियल अस्तमा है तो जैसा मैंने बोला कनका सब है वास का सब है वासा का कनका सब है धतूरे का वासा दी काड़ा है ये एलर्जि खून भी निकल ला है तो वासा वाले या वासा घृत आपको काम करता है या क्रोनिकी कफ है तो कंदकारी का वाले आपके काम करता है यbrahim सर्दीखनसी हुई ह्ए तो अधरक का वुवले आपको काम परका दाए चबन प्राश तो है ही, अगाश तरीत की रसाइन है ही, कितने रसाइनों की वे बात करो, कटफला दी चूण, तालिसा दी चूण, डानीमा दी चूण में इतने चूण बता चुका, लबंगा दी बटी, एला दी बटी, चितोपला दी बटी, ये भी बोल चुका, द्राक्षा सब उननवा कितनी चीज़ें है आएरवेध में करपा करके इसलिए आएरवेधिक विसेस cit के पास जरूर जाएं एक भंडार है चाये वो जैम सहों चाये वो चट्रियां हों चाये वो चूर्ण हों चाये कैप्सूल सहों योग हों इतने तेल हैं इतने योग हैं इतने compound हैं कि आप respiratory problem से कम से कम अच्छी तरह manage कर सकते हैं कुछ रोग ठीक होते हैं लेकिन दमा या अस्थमा ठीक होने वाला रोग नहीं है यह याप्पी ब्यादी बताया है यह जब तक आदमी जिंदा रहता है तब तक आदमी का चलता है तो इसलिए जो याप्पी ब्यादियां हैं उनके लिए कोई ओवर क्लेम भी यह दिकरता है तो वो गल्ती है और यह जो ठीक हो जाने वाली साध्य ब्यादियां हैं या कर्ष् झाल झाल